तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग awara नाम का nazm पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, चैप्टर का नाम क्या है? awara। 12th class की उर्दू का चैप्टर नंबर 33। आप लोगों को awara नाम सुनकर ऐसा लग रहा होगा कि ये जो चैप्टर है यानी कि ये जो कविता है इसमें एक ऐसे शख्स की चर्चा की गई होगी जो awara हो, यानी कि awara और नकारा फिर रहा हो, मतलब awara व्यक्ति के बारे में इस चैप्टर में बताया गया होगा। आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। जी हाँ, ये जो कविता है ना, ये एक ऐसे शख्स के ऊपर लिखी गई है जो awara और नकारा फिर रहा है सड़कों पर, उसके पास कोई काम धंधा नहीं है, एकदम awara और नकारा फिर रहा है। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि वो शख्स कोई और नहीं, खुद इस चैप्टर के राइटर यानी कि लेखक हैं। लेखक को उर्दू में क्या कहा जाता है? मुसन्निफ़ कहा जाता है ना। यानी कि इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है, नाम याद रखिएगा, mijaz lakhnawi. क्या नाम है इस चैप्टर के शायर का? ये क्योंकि ये चैप्टर क्या है, nazm है, और nazm के शायर होते हैं ना, nazm लिखने वाले क्या कहलाते हैं? शायर कहलाते हैं। तो इस nazm के जो शायर हैं वो है mijaz lakhnawi. और mijaz lakhnawi अपने आप के ऊपर ही ये nazm लिखे हैं, यानी कि कविता लिखे हैं। अपने आप को ये awara और नकारा कहे हैं। अब ये अपने आप को awara क्यों कहे हैं, इसके पीछे की रीज़न क्या है, ये आप लोगों को तब पता चलेगा जब आप लोग mijaz lakhnawi के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है ना, उन सभी डिटेल्स को पढ़ेंगे तब, ठीक है। वैसे थोड़ा हिंट मैं दे देना चाहती हूँ, mijaz lakhnawi को अपने ज़िंदगी में किसी एक लड़की से मोहब्बत हो गई रहती है और मोहब्बत में इनको नाकामी मिली रहती है, मतलब लड़की से शादी नहीं हो पाती है, ठीक है, किसी वजह से। हो सकता है कि जात पात को लेकर भेदभाव हो या फिर ऊंच नीच के, के लेकर भेदभाव हो, जो जो भी हो, मतलब इनको अपनी मोहब्बत में नाकामी मिली रहती है। प्लस ये शराब नोशी स्टार्ट कर देते हैं, शराब पीना स्टार्ट कर देते हैं। आखिर में क्या करता है लड़का, लास्ट में शराब पीना स्टार्ट कर देता है। उसी तरह ये भी मोहब्बत में नाकामी मिलने के बाद शराब पीना स्टार्ट कर देते हैं और सड़कों पर awara और नकारा फिरते रहते हैं। तो यही और भी रीज़न था जिसकी वजह से mijaz lakhnawi सड़कों पर awara और नकारा फिरने लगे थे। वो हर एक चीज़ चलिए समझ लेते हैं इनके बारे में सारा डिटेल्स, तब आप लोगों को पता चलेगा। वैसे अगर क्वेश्चन पूछे आप लोगों के एग्जाम में तो एकदम 100% करेक्ट लगा कर आइएगा। क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है आप लोग समझ ही गए होंगे, इतना दिनों से मैं आप लोगों को बताते आ रही हूँ। क्वेश्चन पूछेगा कि awara nazm के शायर कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा mijaz lakhnawi, धीरे से टिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट हम लोग mijaz lakhnawi के बारे में सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, तब मैं इस nazm के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ यानी कि माने समझाऊंगी, ठीक है। चलिए, mijaz lakhnawi जिनका पूरा नाम था इसरारुल हक मिजाज, इनका पूरा नाम क्या था, फुल नेम इसरारुल हक मिजाज। और इनकी पैदाइश 19 अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को रदौली के मोहल्ला ख्वाजा हाल में हुई थी। रदौली एक मर्दुमखेज बस्ती था, ठीक है, और उसी बस्ती आप बोल सकते हैं रदौली के मोहल्ला, एक एक मोहल्ला का नाम था ख्वाजा हाल, जहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सिराजुल हक और इनके दादाजी का नाम था चौधरी अहमद हुसैन। इनके जो पिताजी थे ना, अपने ख़ानदान में एक ऐसे व्यक्ति थे मात्र, आप बोल सकते हैं mijaz lakhnawi के जो वालिद थे सिराजुल हक, ये अपने ख़ानदान के एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो बाकायदा तालीम हासिल करके सरकारी नौकरी किए थे। मतलब इनके ख़ानदान में, mijaz lakhnawi के ख़ानदान में, पूरे ख़ानदान में इनके वालिद यानी कि सिराजुल हक ही एक ऐसे शख्स थे, एक ऐसे व्यक्ति थे जो तालीम हासिल करके यानी कि पढ़ाई लिखाई करके सरकारी नौकरी किए थे, ठीक है। सरकारी नौकरी करने वाला एकमात्र व्यक्ति सिराजुल हक, जो कि mijaz lakhnawi के वालिद यानी कि पिताजी थे, ठीक है। mijaz lakhnawi को बचपन में जगन कहा जाता था। जगन इसलिए कहा जाता था क्योंकि mijaz lakhnawi बचपन में रात को जाग जाग कर पढ़ाई करते थे, इसी वजह से खूबी, मतलब आप बोल सकते हैं इनकी एक खूबी थी और खूबी को देखकर इनको जगन कहा जाने लगा, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछता है कि mijaz lakhnawi को किस नाम से जाना जाता था, ठीक है, ऑप्शन में दिया रहेगा जगन, टिक कर दीजिएगा। इब्तदाई तालीम रदौली में हुई। mijaz lakhnawi की इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा रदौली में ही हुई, जहाँ पर ये पैदा हुए थे, ठीक है। फिर वालिद के साथ लखनऊ चले गए। mijaz lakhnawi अपने वालिद यानी कि पिताजी के साथ लखनऊ चले गए थे, जहां अमीनाबाद हाई स्कूल से ये दसवीं का इम्तहान पास किए। अमीनाबाद हाई स्कूल से अमीनाबाद हाई स्कूल से ये टेंथ क्लास यानी कि मैट्रिक का एग्ज़ाम पास किए। प्लस वालिद असिस्टेंट रजिस्ट्रार होकर आगरा चले गए। इनके जो पिताजी हैं वो असिस्टेंट असिस्टेंट रजिस्ट्रार होकर कहाँ चले गए, आगरा चले गए। और उन्नीस सौ उनतीस में mijaz lakhnawi जो है ना सेंट जॉन्स कॉलेज से एफएससी में दाखिला लिए। एफएससी में नाकाम हो गए, यानी कि एफएससी का एग्ज़ाम दिए ना तो उसमें फेल ये हो गए, ठीक है, पास नहीं हो पाए। तो फिर नाकाम होकर ये अलीगढ़ अलीगढ़ आकर आर्ट्स आर्ट्स में दाखिला लिया, यानी कि ये ग्रेजुएशन करना स्टार्ट कर दिया आर्ट्स सब्जेक्ट से, ठीक है। कहाँ पर, तो अलीगढ़ में। अलीगढ़ आकर आर्ट्स सब्जेक्ट से इन्होंने ग्रेजुएशन में दाखिला ले लिया, यानी कि बीए करने लगे। उन्नीस सौ पैंतीस में इन्होंने बीए पास करके एमए में दाखिला ले लिया, ठीक है। और फिर एमए में जब दाखिला लिए यानी कि एडमिशन ले लिए तो फिर हुआ क्या, और कुछ नहीं हुआ। एमए में दाखिला तो ले लिए लेकिन इम्तहान में शरीक नहीं हो पाए, एग्ज़ाम में गए ही नहीं, एग्ज़ाम देने के लिए ये गए ही नहीं, बैठे ही नहीं एग्ज़ाम में, ठीक। और फिर उनकी पढ़ाई छूट गई, आप बोल सकते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में बेहतरीन नज़में लिखें। अलीगढ़ का जो माहौल था ना, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ये क्या कर रहे थे, आर्ट सब्जेक्ट से ये बीए कर रहे थे। उस वक्त जो है ना अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का माहौल इनको बहुत ही रास आई, मतलब बहुत ही अच्छा लगा उस वक्त अलीगढ़ का माहौल। और फिर वो वहीं पर बेहतरीन नज़में लिखे, मतलब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ही पढ़ाई करने के दौरान आप बोल सकते हैं बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन नज़में यानी कि कविताएं लिखें, ठीक है। 1935 में ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम होकर दिल्ली चले आए। 1935 में ऑल इंडिया रेडियो में ये काम कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे और फिर ये दिल्ली चले आए। एक खातून से उसी वक्त इन, इनको क्या हो गया, इश्क हो गया। यहीं से कहानी स्टार्ट हो रही है। mijaz lakhnawi को एक खातून से इश्क हुआ जब वो ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम आप बोल सकते नौकरी कर रहे थे तो, और फिर दिल्ली चले आए तो खातून से इश्क हो गया था इनको, मोहब्बत हो गई थी, कोई लड़की थी। कुछ दिनों बाद, और जब उस लड़की से मोहब्बत हो गई थी इनको तो फिर उस लड़की की शादी किसी और से लग गई थी। फिर इनको अपनी मोहब्बत में नाकामी मिल गई, जो भी हुआ मतलब इनको अपनी मोहब्बत हासिल नहीं हो पाई, मोहब्बत में नाकामयाबी मिल गई इनको, ठीक है। और वो इसलिए हुआ था क्योंकि ऊंच नीच के भेदभाव, जो लड़की वाले थे ना वो आप बोल सकते ऊंच नीच का भेदभाव कर रहे थे ज़्यादा, इसी वजह से हुआ था। तो कुछ दिनों बाद लखनऊ वापस आ गए थे mijaz lakhnawi. अब देखिए कुछ दिनों बाद जब वो लखनऊ वापस आ गए तो शराब नोशी तो करते ही थे और प्लस इश्क में उनको नाकामी मिली थी। तो हुआ ये कि शराब नोशी और इश्क में नाकामी के वजह से ये कहीं का ना रहे, ना इधर का रहे ना उधर रहे, क्योंकि समाज में तो इनकी बेइज्जती हुई खूब, ठीक है। प्लस ये शराब नोशी करते थे तो लोग इनको उतना ज़्यादा रिस्पेक्ट भी नहीं देते थे, तो ये कहीं का नहीं रहे थे, मतलब इनका इज्जत का धजिया उड़ गया था, सत्यानाश हो गया था। और यही होता है, कभी भी ये सब में नहीं पड़ना चाहिए, इश्क मोहब्बत में कभी भी नहीं पड़ना चाहिए। देखिए इनका क्या हाल हुआ अब लास्ट में, बहुत मतलब इनकी बहुत दर्दनाक मौत होती है। देखिए किस तरह, अब आगे मैं आप लोगों को बता रही हूँ। जब इनको इश्क में नाकामयाबी मिली, मोहब्बत में नाकामयाब हो गए, तो ये शराब पीना स्टार्ट कर दिए। तो शराब नोशी प्लस इश्क में नाकामी, ये दोनों जो है ना इनको कहीं का नहीं छोड़ा, मतलब ये कहीं के नहीं रह गए थे। 1940 में इनको नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ mijaz lakhnawi पर। 1940 में क्या हुआ, नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ। नर्वस सिस्टम आप लोग पढ़े होंगे, हो सकता है 12th क्लास में, हाँ देता है नर्वस सिस्टम, आप लोग जानते हैं तंत्रिका तंत्र। नर्वस सिस्टम के ज़रिए ही सारा बॉडी कंट्रोल होता है। जो भी मतलब हम लोग जो भी सोचते हैं, बोलते हैं, और जो भी हम लोग कोई भी एक्टिविटी करते हैं, कोई भी व्यवहार करते हैं, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, जो भी सोच पा रही हूँ, समझा पा रही हूँ, बोल पा रही हूँ, ये जो भी हम जो भी एक्टिविटी करते हैं, जो भी काम करते हैं, जो भी व्यवहार करते हैं, जो भी सोचते समझते हैं और समझाते हैं, ये हर एक चीज़ का आप बोल सकते हैं कंट्रोलिंग पावर जो होता है वो किसके पास होता है, नर्वस सिस्टम के पास होता है। तो 1940 में नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था, नर्वस ब्रेकडाउन का हमला है, मतलब इनका दिमाग ठीक से काम नहीं कर पा रहा था, ठीक है।
ये चीज़ों को भूल जाया करते थे, कभी गुस्सा हो जाते थे, कभी इनको कुछ समझ में नहीं आता था। नर्वस ब्रेकडाउन का हमला होने पर यही होता है, सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर पाता है, बोलना चाहिए क्या क्या आदमी बोल देता है, उतना अच्छे तरीके से दिमाग नहीं काम करता है। तो इस तरह हुआ था इनके साथ। 1940 में नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हो गया और फिर चंद वर्षों के बाद यानी कि कुछ साल के बाद दूसरा हमला भी हो गया, मतलब दोबारा नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हो गया। दोबारा हुआ तो उस हमले से संभले तो मुंबई गए थे, मतलब इनको इलाज चला, बहुत लंबे समय तक इनका इलाज चला। क्योंकि नर्वस सिस्टम, देखिए नर्वस सिस्टम आप समझिए कि हम लोग का ब्रेन जो है ना, नर्वस सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट भाग होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण अंग ब्रेन होता है, ठीक है। तो यही हुआ था इनके साथ, नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था, चीज़ें मतलब आप बोल सकते हैं इनका दिमाग अच्छे से काम नहीं कर पा रहा था। और दूसरा हमला फिर से हो गया कुछ साल के बाद, बहुत ही लंबा इनका इलाज चला था। और जैसे ही इस बीमारी से संभले थे तो ये बम्बई गए थे, ठीक है, बम्बई गए थे। और उस वक्त जो है आप बोल सकते हैं भारत को आज़ादी मिली थी, तो बम्बई के सड़कों पे खूब नाचे, खूब मतलब मस्ती किए। भारत को आज़ादी मिल गई थी तो बहुत ज़्यादा बम्बई की सड़कों पर मस्ती किए, नाचे गाए, ठीक है। और फिर उन्नीस सौ इक्यावन में ये पाकिस्तान का सफ़र भी किए थे, पाकिस्तान घूमने भी गए थे। और फिर पाकिस्तान से वापस आए तो क्या क्या हुआ, चलिए मैं फिर से बोर्ड मिटाकर लिख कर बताती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट और देखिए मतलब इनके साथ किस तरह की घटना हुई mijaz lakhnawi के साथ। यहाँ तक तो आप लोगों को पता चल गया कि दो बार इन पर नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हो गया था, ठीक है। अब तीसरा बार होता है तो क्या होता है, <laughs> चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ। यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए ज़रा आगे समझ लीजिए। अब देखिए जब पाकिस्तान से वापस लौटें तो वापसी के बाद ये उन्नीस सौ बावन में इन पर क्या हो गया, तीसरी मर्तबा जुनून का दौरा पड़ा, दिमागी दौरा पड़ गया, मतलब नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हो गया तीसरी बार। दो बार तो पहले ही इन पर हमला हो गया था नर्वस ब्रेकडाउन का, और उन्नीस सौ बावन में इन पर क्या हो गया, तीसरी मर्तबा यानी कि तीसरा बार जुनून का दौरा पड़ गया, नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हो गया। अब ये पूरी तरीके से आप बोल सकते हैं पागल टाइप का हरकत करने लगे थे, कुछ मतलब इनका जो नर्वस सिस्टम था वो अब बॉडी के पार्ट को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा था, ठीक है। कब क्या बोलना चाहिए, एकदम पागल जैसा हरकत करने लगे थे, मतलब बहुत इनके साथ दर्दनाक घटना हुई थी। अब ये रांची के पागल खाने में इनको भेज दिया गया। रांची के पागल खाने में ये दस महीने रहे थे। कितने महीने रहे थे? दस महीने रहे थे। वहीं पर इनका इलाज वगैरह होता था। और फिर तीन सितंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को एक शराब खाने के छत पर इन्हें डबल न्यूमोनिया डबल निमोनिया हो गया और दिमाग की नसें फट गई। देखिए तीन सितंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को एक शराब खाने के छत पर, शराब का कोई आप बोल सकते हैं घर था। तो शराब का, शराब खाने के छत पर इन्हें क्या हो गया, डबल निमोनिया हो गया। प्लस तीन बार इनको तो नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ ही था, प्लस उस पर क्या हो गया, डबल निमोनिया हो गया और दिमाग की नसें जो है ना वो फट गई। ठीक है, दिमाग की नसें फटने की वजह से इनका इंतकाल हो गया पाँच दिसंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को। देखिए इन मतलब डबल निमोनिया हुआ था इनको क्या, तीन सितंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को इनको डबल निमोनिया हुआ था, कहाँ, शराब खाने के छत पर। और उसके बाद से कुछ दिनों के बाद क्या हो गया, दिमाग की नसें फट गई और इनका इंतकाल हो गया पाँच दिसंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को। ठीक है, इतना तो हो गया। देखिए इनकी कितनी मतलब दर्दनाक मौत हुई थी, इतना मतलब सोचिए दो तीन बार नर्वस ब्रेकडाउन, तीन बार नर्वस ब्रेकडाउन, डबल निमोनिया, इतना सारा बीमारी इनके साथ हो गया। और प्लस इनकी भी कुछ मतलब आप बोल सकते हैं लापरवाही थी, शराब नोशी क्या ज़रूरत था करना। ठीक है, अब मोहब्बत में नाकामयाबी होने की वजह से इंसान को कुछ समझ में नहीं आता है और इनको, इनके साथ भी ऐसा ही हुआ था, शराब नोशी बहुत ज़्यादा कर लिए थे, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से इनके साथ ये सारी घटना हुई। ठीक है, एक चीज़ और याद रखिएगा, इनका एक मजमुआ कलाम था यानी कि किताब जिसका नाम था अहंग। क्या नाम था? अहंग। ये उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ और ये काफ़ी मशहूर व मकबूल हुआ था, बहुत ही ज़्यादा मशहूर हुआ था ये किताब और इसी की वजह से mijaz lakhnawi भी बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे। तो ये हो गया mijaz lakhnawi के बारे में सारा डिटेल्स। अब चलिए समझते हैं हम लोग इस नज़्म को और देखते हैं कि mijaz lakhnawi अपने दिली ख्वाहिश और दिली जज्बात को किस तरह नज़्म के ज़रिए उभार दिए हैं, नज़्म के ज़रिए उजागर कर दिए हैं अपने दिल के जज्बात को। ज़रा इनकी दिल की बेचैनी देखिएगा, नज़्म में साफ साफ झलकेगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग समझते हैं mijaz lakhnawi द्वारा लिखा गया ये जो नज़्म है awara, इसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ, ठीक है, अर्थ समझ लेते हैं यानी कि मानी समझ लेते हैं। देखिए स्टार्टिंग में लिखे हैं mijaz lakhnawi कि शहर की रात और मैं नाशाद व नकारा फिरूं, जगमगाती जागती सड़कों पे awara फिरूं, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूं, ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशते दिल क्या करूं। देखिए ये गम में डूबे हुए हैं। सबसे पहले तो इनको प्यार में नाकामयाबी हासिल हुई है मोहब्बत में, और प्लस ये शराब नोशी भी बहुत ज़्यादा करते थे, तो गम में डूबे हुए हैं और बोल रहे हैं कि शहर की रात है, शहर में हूँ मैं और शहर की रात है, मैं शहर की रात में नशाद व नकारा फिर रहा हूँ, जगमगाती जागती हुई सड़कें हैं। शहर में तो आप लोग जानते हैं हमेशा लाइटिंग साइटिंग की व्यवस्था रात में भी रहती है, तो जगमगाती जागती सड़कों पर मैं awara सा फिर रहा हूँ, नशाद व नकारा सा फिर रहा हूँ। गैर की बस्ती है, यहाँ पर हमारा कौन है, सभी लोग गैर हैं, तो गैर की बस्ती है, कब तक मैं दर बदर मारा फिरूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। वहशत दिल मतलब घबराहट, भयभीत, वहशत का मतलब होता है भयभीत, डरा हुआ, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ दर्द भरी दिल क्या करूँ, ऐ भयभीत हुई, ऐ घबराहट भरी दिल मैं क्या करूँ। झिलमिलाते कुमकुमों की राह में जंजीर सी, रात के हाथों में दिन की मोहिनी तस्वीर सी, मेरे सीने पर मगर दहकी हुई शमशीर सी, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। देखिए इनका हालत बहुत नाजुक है, नाजुक आप नहीं बोल सकते हैं, ये बहुत घबराए हुए हैं, इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है और बोल रहे हैं कि जो सड़क पर मैं खड़ा हूँ, शहर की तो रात है और सड़क पर जो बिजली के खंभे लगे हुए हैं किनारे, सड़क के किनारे जो बिजली के खंभे लगे हुए हैं कुछ कुछ दूरी पर, तो इन्हें देखने पर ऐसा लग रहा है कि एक जंजीर सी यानी कि चेन सी बन गई हो और रात के हाथों में दिन की मोहिनी सी तस्वीर दिखाई दे रही है। यानी कि यहाँ पर सिर्फ कहने को रात है, चारों तरफ क्या है, उजाला ही उजाला, ऐसा लग रहा है कि दिन है यहाँ पर, ठीक है। इतनी लाइटिंग साइटिंग की व्यवस्था है ना कि दिन की मोहिनी सी तस्वीर दिखाई दे रही है। मेरे सीने पर मगर दहकती हुई शमशीर सी, लेकिन मैं क्या करूं, यहाँ पर सभी लोग खुश हैं, सभी लोग घूम रहे हैं। रात को शहर में इसी तरह होना है, सभी ज़्यादातर लोग रात को ही घूमने के लिए जाते हैं, तो सभी लोग खुश हैं, घूम रहे हैं और मेरे सीने पर दहकी हुई ऐसा लग रहा है कि शमशीर तलवार चल गया हो। ए गमे दिल क्या करूँ, ए दर्द भरा दिल क्या करूँ, ए घबराहट भरा दिल मैं क्या करूँ। ये रुपहली छाँव या आकाश पर तारों का जाल, जैसे सूफ़ी का तसव्वुर, जैसे आशिक का ख्याल, आह लेकिन कौन जाने कौन समझे जी का हाल, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। आप लोग समझ रहे हैं इसका मतलब। ए रुपहली छाँव या आकाश पर तारों का जाल, बोला जा रहा है कि ये जो शहर की रात है, ऊपर आसमान है, आप आसमान यानी कि आकाश में तारों का जाल दिखाई दे रहा है, तारे हैं बहुत सारे और इन सभी तारों को देखकर ऐसा लग रहा है कि तारों का जाल बिछा हुआ है और जैसे आशिक का ख्याल हो वो, मतलब आशिक ख्यालों में खोया हुआ है, ठीक है, ऐसा लग रहा है उन तारों को देखकर। आह लेकिन कौन जाने कौन समझे जी का हाल। यहाँ पर सभी लोग तो अपने में मदमस्त हैं, मेरे दि, मेरे दिल का हाल, मेरे जी का हाल कौन जाने कौन समझे, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। फिर वह टूटा एक सितारा, फिर वह छो-, छोटी फुलझड़ी, जाने किसकी गोद में आई है यह मोती की लड़ी, हुक सी सीने में उठी, चोट सी दिल पर पड़ी, ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। जरा आप लोग यहाँ पर शायर के दिल का हाल सुनिए और समझिएगा, बहुत मतलब यहाँ पर बहुत ही बारीकी से अपने दिल का हाल उजागर किए हैं। समझिए, यहाँ पर बोल रहे हैं कि फिर वह टूटा एक सितारा, यानी कि आसमान से फिर से एक सितारा टूट चुका है, जिसको वो फुलझड़ी, छोटी सी फुलझड़ी बोल रहे हैं और मोती की लड़ी भी बोल रहे हैं, क्योंकि जब सितारा टूटता है ना तो लंबा सा चेन बन जाता है, उसको क्या बोल रहे हैं, मोती की लड़ी। सोचिए उस बात को भी उजागर कर दिए हैं इसमें mijaz lakhnawi. तो बोल रहे हैं कि फिर से वो एक सितारा टूट चुका है और पता नहीं वो जो मोती की लड़ी है यानी कि वो जो सितारा है जाने किसकी गोद में आकर गिरी होगी। इससे ये बताना चाह रहे हैं ना, ऐसे आप लोग फिल्म वगैरह में देखे होंगे कि सितारा टूटता है, टूटा हुआ सितारा को देखकर जो भी विश मांगा जाता है ऐसा माना जाता है कि पूरा हो जाता है वो विश। तो वही बोल रहे हैं कि न जाने ये टूटते हुए सितारे को देखकर किसने विश मांगी होगी और पता नहीं किसकी गोद में जाकर ये मोती की लड़ी गिरी होगी, मतलब पता नहीं किसकी विश पूरी हो गई होगी। मैं तो इस टूटते हुए सितारों सितारे को देखकर विश मांगा था कि मेरी मोहब्बत मुझको मिल जाए, लेकिन मेरी विश नहीं पूरी हुई। लेकिन फिर से ये सितारा टूटा है और ये मोती की लड़ी न जाने किसकी गोद में जाकर गिरी होगी, मतलब पता नहीं वो कौन सा खुशनसीब इंसान होगा जिसने इस टूटते हुए सितारे को देखकर विश मांगी होगी और उसकी विश पूरी हो गई होगी। लेकिन जब मैं इस टूटते हुए सितारे को देखकर विश मांगा था तो मेरी विश पूरी नहीं हो पाई थी और हुक सी सीने में उठी, चोट सी दिल पर पड़ी और ये देखकर मुझे अपने महबूब का ख्याल आ गया और हुक सी सीने में उठ पड़ी और चोट सी दिल पर लग गई। मतलब हुक हुक सी सीने में उठ पड़ी और दिल पर चोट सी लग गई। ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशते दिल क्या करूं।
रात हंस हंस कर यह कहती है कि मैं खाने में चल, फिर किसी शहनाज के लाला और रुख के काशाने में चल, यह नहीं मुमकिन तो फिर ए दोस्त वीराने में चल। ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। बहुत बारीक बात को जो है ना अपने नज़्म में उतारे हैं। ये बोल रहे हैं कि रात हंस हंस कर कहती है कि ए दोस्त चल किसी मैखाने में चलते हैं, यानी कि चल किसी शराब खाने में चलते हैं, अगर मुमकिन नहीं है तो चल अपने महबूब के काशाने में चल, यानी कि अपने अपने महबूब के घर चल। अगर यह भी मुमकिन नहीं तो चल ए दोस्त फिर किसी वीराने में चलते हैं, जहाँ पर कोई ना हो, एकदम खाली शांति हो, कोई ना हो, चल दोस्त किसी वीराने में चलते हैं। ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशत दिल क्या करूं, हर तरफ बिखरी हुई रंगीनियाँ रानाइयाँ, हर कदम पर इशरतें लेती हुई अंगड़ाइयाँ, बढ़ रही है गोद फैलाए हुए रुसवाइयाँ। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। बोल रहे हैं कि हर तरफ बिखरी हुई रंगीनियाँ रानाइयाँ हैं, सभी लोग खुश हैं, अपने में मदमस्त हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, सभी लोग खुशहाल ज़िंदगी जी रहे हैं, लेकिन मेरा देखिए, मेरी रुसवाइयाँ ही बढ़ते चली जा रही हैं, बढ़ रही हैं गोद फैलाए फैलाए हुए रुसवाइयाँ, यानी कि मेरे ज़िंदगी में रुसवाइयाँ यानी कि बदनामियाँ ही फैलते चली जा रही है। ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशत दिल क्या करूं। मुंतज़िर है एक तूफ़ान बला मेरे लिए, अब भी जानने कितने दरवाजे हैं वाह मेरे लिए, पर मुसीबत है मेरा अहद वफ़ा मेरे लिए। ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वहशत दिल क्या करूं। जी में आता है कि अब अहद वफ़ा भी तोड़ दूं, उनको पा सकता हूं मैं यह आसरा भी तोड़ दूं, हाँ मुनासिब है यह जंजीर हवा भी तोड़ दूँ। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। बोल रहे हैं कि मुंतज़िर है एक तूफ़ान बला मेरे लिए, यानी कि एक बला की तूफ़ान, एक बला की तूफ़ान मेरे लिए मुंतज़िर है, यानी कि मेरा इंतज़ार कर रही है, यानी कि मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़ी बला आने वाली है, बहुत बड़ी समस्या आने वाली है, बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। अब भी जाने कितने दरवाजे हैं वह मेरे लिए, यानी कि अभी भी ना जाने कितने दरवाजे मेरे लिए खुले हुए हैं, मुसीबत के दरवाजे। बोल रहे हैं कि अभी भी मुसीबत के दरवाजे कितने खुले हुए हैं, मुसीबत है मेरा अहद वफ़ा मेरे लिए, यानी कि मुसीबत से मेरा वफ़ा है, और जी मैं चाहता हूँ कि इस वफ़ा को तो इस वफ़ा को भी तोड़ दूँ, उनको पा सकता हूँ मैं, ये आसरा भी छोड़ दूँ, मैं उनको पा सकता हूँ। यहाँ पर ये अपने महबूब को बोल रहे हैं कि मैं उनको पा सकता हूँ, ये आसरा भी ये आसरा भी जो है ना, ये आसरा भी तोड़ दूँ, हाँ मुनासिब है या जंजीर हवा भी तोड़ दूँ, हाँ मुनासिब है कि ये जंजीर हवा यानी कि जो हवा से मेरा रिश्ता है, जिन जिन लोगों से रिश्ता है, जी करता है कि मैं उन रिश्ते को तोड़ दूँ। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। एक महल की आड़ से निकला हुआ पीला महताब, जैसे मुल्ला का इमामा, जैसे बनिए के किताब, जैसे मुफलिस की जवानी, जैसे बेवा का शबाब। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। दिल में एक शोला भड़क उठा है आखिर क्या करूँ, मेरा पैमाना छलक उठा है आखिर क्या करूँ, ज़ख्म सीने का महक उठा है आखिर क्या करूँ। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ, क्या करूँ क्या करूँ। लास्ट में बहुत ज़्यादा ही लिखे हैं। बोल रहे हैं कि एक महल के आड़ से निकला हुआ पीला महताब, एक महल है, महल के आड़ से पीला महताब निकला हुआ है, यानी कि पीला चांद निकला हुआ है, जैसे मुल्ला का इमामा हो, जैसे बनिया का किताब, जैसे एक मुफलिस की जवानी हो, और जैसे ऐसा लगे बेवा का शबाब हो। दिल में एक शोला भड़क उठा है, ये देखकर मेरे दिल में एक शोला भड़क उठा है, आखिर मैं क्या करूं, मेरे दिल में आग सी लग गई है, मेरा पैमाना छलक उठा है, मेरा सब्र का जो सीमा है वो ख़त्म हो चुका है, अब मैं कितना सब्र करूँ।
ज़ख्म सीने का महक उठा है, अब मैं क्या करूँ, मेरे दिल का आग भड़क उठा है, अब आखिर मैं क्या करूं, मेरा पैमाना, मेरा सब्र का जो सीमा है वो टूट चुका है, अब मैं क्या करूं, आखिर क्या करूं। ज़ख्म सीने का, सीने का जो ज़ख्म है, दर्द, वो उठ चुका है, आखिर क्या करूं, ऐ गम दिल क्या करूं, ऐ वहशत दिल क्या करूं। देखिए थोड़ा बाहर से नॉइजिंग आ रही है, आवाज़ें आ रही हैं, उसको इग्नोर करना है और यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर क्वेश्चन कोई भी लाइन उठाकर पूछे कि इसका तशरीह कर दीजिए, करना है आप लोगों को, मतलब एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि इस लाइन का तशरीह कीजिए, कोई भी लाइन उठा सकता है, तो आप लोग सही से तशरीह कर पाएँ। आगे देखिए, जी में आता है या मुर्दा चांद तारे नोच लूँ, इस किनारे नोच लूँ और उस किनारे नोच लूँ, एक दो का जिक्र क्या, सारे के सारे नोच लूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। बोल रहे हैं, देखिए ये अपनी बेचैनी यहाँ पर जाहिर कर रहे हैं, बेचैन है ये, इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, घबराहट हो रही है, बेचैनी है इनके अंदर। बोल रहे हैं कि जी में आता है कि ये मुर्दे चांद तारे हैं ना, इनको मैं नोच लूँ, इस किनारे नोच लूँ, उस किनारे नोच लूँ, और एक दो का जिक्र क्या, एक दो ही क्यों नोचूँ, मैं सारे के सारे नोच लूँ, ऐसा मेरे जी में आता है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मुफलिसी और यह मज़ाहिर है नज़र के सामने, सैकड़ों सुल्तान जाबिर है नज़र के सामने, सैकड़ों चंगेज़ व नादिर है नज़र के सामने, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ, लेके एक चंगेज़ के हाथों से खंजर तोड़ दूँ, ताज पर उसका दमकता हुआ पत्थर तोड़ दूँ, कोई तोड़े या ना तोड़े मैं ही बढ़कर तोड़ दूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। बोल रहे हैं कि सब चारों तरफ मुफलिसी फैली है, सभी लोग दिखावा कर रहे हैं, ये दुनिया जो है ना धोखेबाज है, ठीक है, सभी लोग छीनने में ही लगे हुए हैं, सैकड़ों सुल्तान जाबिर है नज़र के सामने, और इस दुनिया में जो लोग लाचार होता है ना, गरीब टाइप का, उससे ही लोग छीनने की कोशिश करते हैं। तो सैकड़ों जो सुल्तान हैं और सैकड़ों चंगेज़, सभी लोग जो है ना मेरे लिए चंगेज़ खान की तरह हो गए, मतलब सभी लोग मुझसे मेरी चीज़ों को छीनने में ही लगे हुए हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि सभी लोग जो है ना मेरी चीज़ों को छीनने में ही लगे हुए हैं। कौन बोल रहा है? ये mijaz lakhnawi बोल रहे हैं कि पता नहीं लोगों के सामने मैं लाचार दिख रहा हूँ, शायद इसी वजह से लोग मुझसे हर एक चीज़ छीनने में ही लगे हुए हैं। सभी लोग मुझको चंगेज़ खान की तरह दिखाई दे रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि उसी चंगेज़ के हाथों से जो खंजर है वो लेकर मैं तोड़ दूँ, ताज पर उसका दमकता हुआ पत्थर तोड़ दूँ, उस चंगेज़ के खान के जो ताज पर दमकता हुआ पत्थर है उसको लेकर मैं तोड़ दूँ, कोई तोड़े या ना तोड़े मैं ही बढ़कर तोड़ दूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। ये अंदर से बहुत ज़्यादा बेचैन है, इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इनको बढ़ के इस इंद्र सभा का साज और समा फूक दूँ, इस गुल इसका गुलशन फूक दूँ, उसका शबिस्ता फूक दूँ, तख्त सुल्तान क्या मैं सारा कसर सुल्तान फूक दूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। बोल रहे हैं कि बढ़ के इस इंद्र सभा का साज और समा फूक दूँ, इस दुनिया में जितने भी सामान है ना सभी साज और समा को मैं फूक देना चाहता हूँ, जला देना चाहता हूँ, इसका गुलशन फूक दूँ, उसका शबिस्ता फूक दूँ, मतलब हर एक चीज़ फूक देना चाहता हूँ, यहाँ तक कि बादशाह सुल्तान का जो कमरा है, सुल्तान की जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ फूक देना चाहता हूँ, तख्त सुल्तान का, सुल्तान का तख्त क्या, मैं उसका सारा कसर सुल्तान यानी कि उसका महल सब कुछ फूक देना चाहता हूँ, सब कुछ जला देना चाहता हूँ, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें सब कुछ जला देना चाहता हूँ, ताकि सभी लोग बराबर हो जाए और मैं भी बराबर हो जाऊँ, तब बराबरी का हक मिले सबको, ठीक है। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ, ऐ गमे दिल, ऐ दर्द भरी दिल क्या करूँ, ऐ घबराहट भरी दिल क्या करूँ, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है, क्या मैं इस दुनिया के सभी सामान को जला डालूँ, फूक डालूँ, ताकि सभी लोग बराबर हो जाए, सब सभी को बराबर का हक मिले, जो मेरे महबूब से मेरी मतलब शादी नहीं हो पा रही है, निकाह नहीं हो पा रहा है, ये जात पात के भेद के भाव को लेकर ही हो रहा है। तो सभी लोग अगर ऊंच नीच के भेदभाव को लेकर ही ऐसा हो रहा है, मतलब हो सकता है इनकी महबूब की शादी ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से ही नहीं हो रही हो, इनकी मोहब्बत नहीं मिली होगी शायद यही वजह से। तो वही बोल रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि सब कुछ फूक दूँ ताकि सभी लोग बराबर हो जाए और बराबर का हक मिले। जो भी हो जैसा भी हो, पूरा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो गया, chapter number thirty three. I hope आप लोगों को awara नाम का ये नज़्म और ये कविता समझ में आया होगा, नज़्म यानी कि कविता, ये कविता समझ में आ गया होगा। mijaz lakhnawi के बारे में आप लोग सारा डिटेल समझ ही गए। चलिए कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, और हो सकेगा तो अगली वीडियो में मैं इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं क्या और तब शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।